Hi kids, Assalamu alaikum. Today we are going to make something super fun. A greeting card. Are you ready? Let's go. चलें देखते हैं greeting card कैसे बनता है। Ayyan and Maham are very happy. Ayyan और Maham जो हैं वो आर्ट क्लास में greeting card बनाएंगे। Ayyan एंड Maham दो बच्चों के नाम हैं और क्या है? They are very happy. Are का मतलब है हैं, वेरी बहुत और हैप्पी खुश। Ayyan और Maham बहुत खुश हैं। तो चलें देखते हैं कि वो खुशी में क्या करने जा रहे हैं। तो फर्स्ट स्टेप जो है वो Ayyan और Maham जो हैं वो क्या करते हैं? They are making an Eid card in their art class. Maham और Ayyan class 1 के स्टूडेंट्स हैं और उनका एक पीरियड होता है आर्ट क्लास में और वो आर्ट क्लास में जो है वो Eid card बनाने जा रहे हैं। ठीक है, वो अपनी आर्ट क्लास में Eid card बनाने जा रहे हैं। मेकिंग का मतलब होता है बनाना, Eid card, Eid card ही कहते हैं। तो देखते हैं कि वो Eid card को कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले वो क्या स्टेप लेंगे आप सोच कर बताएं। जब Eid card बनाते हैं तो let's see what they are doing. चलें देखते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। तो पहला स्टेप क्या होगा? Ayyan takes a piece of paper. Ayyan जो है वो एक पीस ऑफ पेपर लेता है। टेक्स लेना, पीस टुकड़ा और पेपर कागज़। Ayyan एक कागज़ का टुकड़ा लेता है। अब जो है Maham क्या करती है? Maham उसको हेल्प आउट करती है। Maham folds it in half. Maham उस कागज़ के टुकड़े को दो हिस्सों में फोल्ड करती है, दरमियान से मोड़ती है। फोल्ड करने को कहते हैं मोड़ना, और Maham उसे दरमियान से मोड़ती है। They draw some flowers on it and colour them. तो एक पेपर का पीस लेके उसके ऊपर वो फूल बनाते हैं और उनको कलर करते हैं। तो अगर हम इसका बा मुहावरा तर्जुमा करेंगे तो वो इस तरह से आएगा, वो इस पर कुछ फूल बनाते हैं और उन्हें रंगते हैं, यानी उन्हें कलरफुल बनाते हैं अपने कार्ड को। फिर अगला स्टेप वो क्या करते हैं? अगला स्टेप जो है Ayyan और Maham करते हैं, they share their colour pencils with either each other. क्योंकि वो मिलके काम कर रहे हैं तो वो आपस में एक दूसरे की कलर पेंसिल बांटते हैं, यानी एक दूसरे की कलर पेंसिल्स को यूज़ कर लेते हैं। तो अच्छे बच्चे जो होते हैं वो मिलजुल कर काम करते हैं, अपनी पेंसिल और इरेजर एक दूसरे को देते हैं।
Maham writes Eid Mubarak on it. जो उन्होंने कार्ड बनाया है उसके ऊपर Maham क्या लिखती है? उसके ऊपर Eid Mubarak लिखती है। ठीक है, Eid Mubarak. और अब जो है Ayyan जो है वो क्या करता है? Ayyan writes greetings on card. Greetings का मतलब होता है मुबारक देना, तो Ayyan card पर मुबारकबाद लिखता है, यानी दोनों अपना काम मिलजुल कर कर रहे हैं। फिर उसके बाद the card is ready, यानी जो उन्होंने Eid card बनाया था वो तैयार हो चुका है। The Eid the card is ready, card जो है तैयार है। अब कार्ड जब बनकर तैयार हो गया तो ज़ाहिर है वो किसी को पेश भी करेंगे, तो उसके लिए उनके दिमाग में आया कि वो अपनी कज़न को देंगे। They clean the table after finishing their work. They clean, वो अपना काम ख़त्म करने के बाद मेज़ साफ़ करते हैं। अच्छे बच्चे जब भी कोई काम ख़त्म करते हैं तो वो अपनी चीज़ें समेटते हैं। Then they wash their hands with soap and water, और उसके बाद वो अपने हाथ जो हैं उनको साबुन और पानी से धोते हैं। फिर वो साबुन और पानी से अपने हाथ धोते हैं, क्योंकि हाथों पे कलर्स लग जाते हैं, तो आप भी हमेशा आर्ट क्लास के बाद अपने हाथ धोया करें। They give this card to their cousin Asma before Eid day. Eid से पहले वो ये कार्ड अपनी कज़न Asma को देते हैं। कज़न खाला, चचा या मामू की बेटी को कहते हैं, तो वो दोनों ये कार्ड अपनी कज़न को देते हैं। She likes it very much, वो इसको बहुत पसंद आता है, यानी Asma को उनका दिया हुआ कार्ड बहुत पसंद आता है। उम्मीद है कि आपको ये सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, share करें, इस चैनल को subscribe करें ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे।